जय हिंद दोस्तों, क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स में आपका स्वागत है। आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है चैप्टर फर्स्ट विद्युत क्षेत्र। तो इसमें जो है हम लोग ऑब्जेक्टिव पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर वाइज। तो पहला चैप्टर का ये पहला नंबर क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव है ये दोस्तों। एक सरल रेखा पर बराबर दूरी पर स्थित तीन बिंदुओं पर क्रमशः plus three Q, plus Q और कैपिटल क्यू आवेश रखे जाते हैं। यदि प्लस क्यू पर कुल परिणामी बल शून्य हो तो कैपिटल क्यू का मान ज्ञात करना है। दोस्तों बहुत सुंदर क्वेश्चन है, इसका हम लोग प्रश्न के अनुसार से चित्र बना लेते हैं। पहले आवेश है थ्री क्यू, उससे समान दूरी पर स्मॉल क्यू है, यानी ये तीनों आवेश जो है plus three Q, plus Q और कैपिटल क्यू, इनके बीच की दूरी जो है वो समान है, प्रश्न से कह रहा है। मान लीजिए ये दूरी आर है और यहाँ भी इधर से हम आर मान लेते हैं। अब दोस्तों करना क्या है कि इस दोनों के बीच लगने वाला जो बल होता है और इस दोनों के बीच जो लगने वाला बल होता है, दोनों निकाल लेंगे। और प्रश्न में कह रहा है कि स्मॉल क्यू पर कुल परिणामी बल शून्य होता है, यानी इसके द्वारा जो बल लगता है और इसके द्वारा जो बल लगता है वो आपस में बराबर होगा, तब इसका स्मॉल क्यू पर परिणामी बल शून्य होगा। समझे बात? यानी ये ब, ये इस पर उतना बल लगाएगा जितना कि कैपिटल क्यू स्मॉल क्यू पर लगाएगा। दोनों बल अगर आपस में बराबर होगा तो स्मॉल क्यू पर परिणामी बल दोस्तों शून्य होगा। तो हम कूलाम के नियम से इसको सॉल्व कर लेते हैं। इस दोनों के बीच लगने वाला बल क्या हो जाएगा, one by four pi epsilon naught Q one यानी three Q, Q one into Q two यानी क्यू बाय में आर स्क्वायर बराबर one by four pi epsilon naught small Q into capital Q by में आर स्क्वायर. दोस्तों दोनों साइड जो कट रहा है काट दीजिए, कैपिटल क्यू का मान निकालना है। तो देखिए ये और ये कट गया, आर स्क्वायर भी कट गया दोस्तों, एक क्यू भी कट जाएगा, इसीलिए कैपिटल क्यू का मान जो है वो आपको थ्री क्यू आएगा। कैपिटल क्यू का मान क्या आएगा, थ्री क्यू आएगा। हमको कैपिटल क्यू का मान निकालना था, जो आपका आंसर हो गया थ्री क्यू। ठीक है दोस्तों, लिखते जाइएगा, चैप्टर वाइज आपको सभी ऑब्जेक्टिव करा देंगे तो आप पैंतीस में पैंतीस नंबर लाइएगा, ये मेरा वादा है। क्वेश्चन नंबर दो आते हैं दोस्तों, वो भी शानदार का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है दोस्तों कि किसी अनावेशित, अनावेशित मतलब होता है कुचालक पदार्थ, तो किसी अनावेशित यानी जिस पर कोई आवेश नहीं है दोस्तों, किसी अनावेशित वस्तु पर, सॉरी किसी पर जिस पर आवेश नहीं रहता उसे हम अनावेशित कहते हैं। तो किसी अनावेशित वस्तु पर एक कूलाम आवेश होने के लिए उसमें से निकाले गए इलेक्ट्रॉन की संख्या होगा। दोस्तों आवेश हम कितना निकाल रहे हैं, एक कूलाम, यानी आवेश का मात्रा हो गया वन कूलाम। हमको निकालना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी इलेक्ट्रॉन की संख्या, और आप जानते हैं Q बराबर फॉर्मूला होता है एन ई। एन क्या चीज़ है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ई क्या चीज़ है तो मूल आवेश। तो एन बराबर हम Q बाय ई लिख सकते हैं। Q बराबर होता है एन ई, आवेश के क्वांटमीकरण से आवेश का परिमाण जो है Q बराबर एन ई के रूप का होता है। और जहां एन क्या चीज़ है, मूल आवेश है, सॉरी एन क्या चीज़ है, पूर्णांक संख्या है, तथा ई क्या चीज़ है, मूल आवेश है। और जिसका मान आप लोग जानते हैं, ई का मान क्या होता है, एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। अब देखिए हमको स्मॉल एन का मान निकालना, तो स्मॉल एन बराबर क्या होगा, क्यू का मान है एक कूलाम, एक बटे ई का मान कितना, तो एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस उन्नीस। अब इसको हल कीजिए, दशमलव उड़ाइए ऊपर शून्य, दस बटे सोलह, ये दस के पावर माइनस उन्नीस है, इसको ऊपर जाकर लिख दीजिए, ऊपर करके लिखिएगा तो क्या होगा, दस के पावर उन्नीस हो जाएगा। अब क्या करना है दोस्तों, ये दस के पावर उन्नीस से एक ठो और शून्य इससे ले लीजिए, तो क्या हो जाएगा, एक सौ बटे सोलह गुना दस के पावर अठारह, उन्नीस में एक ठो निकल गया ना, तो हो गया अठारह। अब एक सौ में सोलह से जब भागा दीजिएगा तो आएगा छः दशमलव दो पाँच और गुना में दस के पावर अठारह, ठीक है। तो अब देखिए एक कूलाम आवेश अगर किसी इलेक्ट्रॉन से हम, सॉरी एक कूलाम आवेश अगर हम किसी से निकालेंगे या किसी को देंगे, ठीक है, किसी वस्तु से अगर हम निकालें या किसी वस्तु को दें तो उसमें कितना इलेक्ट्रॉन का कहानी है, छः दशमलव दो पाँच गुना दस के पावर अठारह इलेक्ट्रॉन का, ठीक है दोस्तों। दिमाग में रखिएगा ये किस फॉर्मूला से बनता है, Q बराबर एन ई से बनता है, ये आवेश के क्वांटमीकरण का फॉर्मूला है, ठीक है, जहां एन क्या चीज़ है, पूर्णांक संख्या, और ई क्या चीज़ है, मूल आवेश है। क्वेश्चन नंबर तीन आते हैं दोस्तों, ये भी सुपर क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर तीन है दोस्तों, इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है। दोस्तों इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है आपको पता है? इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है दोस्तों, आप लोग को जानकारी सबको है, वन पॉइंट सिक्स गुना दस का पावर माइनस उन्नीस कूलाम। समझे बात? इससे कम आवेश जो है प्रकृति में संभव भी नहीं है। इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है? वन पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार आते हैं दोस्तों, ये भी सुपर क्वेश्चन है। दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि कौन कथन सही है। कहता दो सजातीय आवेश, सजातीय आवेश मतलब समान प्रकृति का आवेश, चाहे तो वो दोनों प्लस होगा या दोनों माइनस होगा। तो दो सजातीय आवेश के बीच आकर्षण बल लगता है? नहीं लगता है। दो सजातीय आवेश के बीच सदैव प्रतिकर्षण बल लगता है। दोनों प्लस रहे या दोनों माइनस रहे, कौन सा बल लगता है? प्रतिकर्षण बल लगता है। लेकिन अगर दो विजातीय आवेश रहे, यानी एक चार्ज प्लस और दूसरा चार्ज माइनस, दो विजातीय आवेश के बीच जो है दोस्तों यहाँ पर आकर्षण बल लगता है। प्लस माइनस के बीच कौन सा बल? आकर्षण। और दोनों समाने रहेगा, चाहे दोनों प्लस रहे या दोनों माइनस रहे तो प्रतिकर्षण। तो आपको कहता दो सजातीय आवेश के बीच आकर्षण होता है? नहीं, ये गलत हो गया, अहे ही सही हो गया। दो विजातीय आवेश के बीच आकर्षण होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आइए पाँच। देखिए दोस्तों, कहता है किसी माध्यम की आपेक्षिक परावैद्युता यानी एप्सिलॉन आर बराबर होता है। दोस्तों एप्सिलॉन आर जो है ना वो बराबर होता है एप्सिलॉन बराबर, एप्सिलॉन आर बराबर होता है एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नोट का। दोस्तों एप्सिलॉन आर किसके बराबर होता है? एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नोट के बराबर होता है। और एप्सिलॉन जो है वो क्या चीज़ है? वो माध्यम की विद्युतशीलता है। किस क्या चीज़ है ये एप्सिलॉन? माध्यम की विद्युतशीलता है, माध्यम की विद्युतशीलता है। समझे दोस्तों? और ये जो आप देख रहे हैं एप्सिलॉन नोट, ये निर्वात की विद्युतशीलता किसका है? निर्वात का। निर्वात समझते हैं ना, जहां पर हवा भी नहीं होता है, निर्वात की विद्युतशीलता है। समझे?
ये जो है ना कहानी, ये दिमाग में रखिएगा। एप्सिलॉन आर बराबर क्या होता है, एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नोट। एप्सिलॉन क्या चीज़ है, माध्यम की विद्युतशीलता, या इसको निरपेक्ष पराविद्युता भी कहते हैं। क्या कहते हैं, निरपेक्ष पराविद्युता, समझे बात। और एप्सिलॉन नोट को क्या बोलते हैं, निर्वात की विद्युतशीलता। तो एप्सिलॉन आर का फॉर्मूला हो गया एप्सिलॉन बटे एप्सिलॉन नोट, दिमाग में रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आते हैं। आर दूरी से विलग, विलग मतलब अलग, आर दूरी से विलग दो इलेक्ट्रॉन के बीच लगने वाला बल जो होता है वो क्या होता है। तो दोस्तों इसमें आपको ऑप्शन दिया है, पहला नंबर ऑप्शन है आर स्क्वायर के समानुपाती होता है। पहला ऑप्शन है आर स्क्वायर के, मतलब आर दूरी से विलग दो इलेक्ट्रॉन के बीच लगने वाला बल समानुपाती होता है, यानी इसका समानुपाती होता है। आर दूरी से विलग दो इलेक्ट्रॉन के बीच लगने वाला बल जो है वो समानुपाती होता है। पहला ऑप्शन आर स्क्वायर के, दूसरा ऑप्शन है आर के पावर माइनस टू के, तीसरा ऑप्शन है आर के, और चौथा ऑप्शन है वन बाय आर के। ठीक है, अब ध्यान से इसको देखना है दोस्तों। आर दूरी से विलग मतलब दो, दो इलेक्ट्रॉन है और उसके बीच की दूरी कितनी है, तो आर है। अब इसके बीच लगने वाला बल जो है वो कूलाम के नियम से आप जानते हैं क्या होता है, तो एफ बराबर, एफ बराबर one by four pi epsilon naught Q one, तो क्यू वन हो गया ई, और क्यू टू भी हो गया ई, अब बटे में आर स्क्वायर, बटे में आर स्क्वायर, यानी बल जो है वो दूरी के क्या है, वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती है, यानी एफ समानुपाती वन बाय आर स्क्वायर है, जो कि कूलाम साहब बोले थे कि दो आवेश के बीच लगने वाला बल क्या होता है, दोनों आवेश के गुणनफल के समानुपाती होता है और उनके बीच के दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो एफ समानुपाती वन बाय आर स्क्वायर, जिसको हम आर के पावर माइनस टू भी लिख सकते हैं। तो इसका सही आंसर बी होगा। ठीक है दोस्तों, एफ समानुपाती वन बाय आर स्क्वायर को हम आर के पावर माइनस टू भी लिख सकते हैं, यानी दो इलेक्ट्रॉन के बीच लगने वाला बल जो है वो आर के पावर माइनस टू के समानुपाती होगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सात आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सात कितना ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। कहता है एप्सिलॉन नोट का मात्रक लिखिए। देखिए आप कंफ्यूजन को दूर कीजिए, मात्रक होता है। अब देखिए एप्सिलॉन नोट का मात्रक क्या सब होगा और क्यों होगा। देखिए एफ का फॉर्मूला हमारे कुलाम बाबा क्या बोले थे, एफ बराबर बोले थे one by four pi epsilon naught Q one Q two बटे आर स्क्वायर। अब अगर एप्सिलॉन नोट को उधर ले चले जाएंगे तो एप्सिलॉन नोट बराबर क्या लिखेंगे, one by four pi into में क्यू वन क्यू टू अब बटे में एफ आर स्क्वायर, ठीक है। अब अगर इसका मात्रक लिखना चाहे, यानी एप्सिलॉन नोट का मात्रक लिखेंगे, यूनिट लिखेंगे, तो आप जानते हैं कि one by four pi constant है और किसी भी कांस्टेंट का मात्रक नहीं होता है, तो ये तो हवा लगाने चला गया। अब क्यू वन और क्यू टू दोनों आवेश है और आवेश का मात्रक क्या था, कूलाम, तो ये भी कूलाम और ये भी कूलाम, कूलाम गुना कूलाम बटे बल का मात्रक एफ क्या है, बल, बल का मात्रक न्यूटन, और आर क्या चीज है, तो दोनों आवेश के बीच की दूरी, और दूरी का मात्रक होता है मीटर, स्क्वायर है तो स्क्वायर। अब इसको थोड़ा इज्जत से लिख दीजिए, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कूलाम का स्क्वायर अब बटे न्यूटन और मीटर स्क्वायर, या इसको प्रेम से न्यूटन के पावर माइनस वन ऊपर का जाएगा तो मीटर पावर माइनस टू और कूलाम स्क्वायर भी होता है। तो एप्सिलॉन नोट का मात्रक न्यूटन के power minus one, metre power minus two और कूलाम स्क्वायर भी होता है। कहीं कहीं पर आप लोग देखते होंगे फेराड प्रति मीटर होता है। अब बच्चा ये कंफ्यूजन में रहता है कि सर जी फेराड प्रति मीटर कब होता है। अरे अब ये जानना है कि रे फेराड किसका मात्रक होता है, तो दोस्तों फेराड जो है वो विद्युत धारिता का मात्रक होता है। तो अब खोजिए कि विद्युत धारिता के लिए समांतर प्लेट संधारित्र अगर हम पढ़े हैं तो आप जानते हैं समांतर प्लेट संधारित्र के लिए सी बराबर फॉर्मूला आता है epsilon naught epsilon R A by में D, epsilon naught epsilon R A by में डी। अगर हम कहेंगे एप्सिलॉन नोट बराबर क्या होगा तो क्या लिखेंगे, सी गुना डी, भागा है तो गुना, अब बटे में कौन होगा तो एप्सिलॉन आर और गुना में ए। अब अगर इसका मात्रक बैठाइएगा तो देखिए भच से निकल जाएगा क्या, तो एप्सिलॉन नोट का यूनिट क्या हो जाएगा, देखिए सी क्या चीज है, धारिता, धारिता का मात्रक क्या होता है बोलिए ना हो, धारिता का मात्रक फेराड होता है, विद्युत धारिता का मात्रक क्या होता है, फेराड होता है। डी क्या चीज है, दूरी है, दूरी का मात्रक मीटर होता है। और एप्सिलॉन आर जो है ना उसे हम आपेक्षिक परावैद्युतांक कहते हैं, ये एक अचर राशि होता है। एप्सिलॉन आर क्या चीज होता है, एक अचर राशि होता है, तो इसका कोई मात्रक नहीं होगा क्योंकि किसी भी अचर राशि का मात्रक नहीं होता है। और ए क्या चीज है, क्षेत्रफल है, और क्षेत्रफल का मात्रक होता है मीटर स्क्वायर।
एक मीटर ऊपर नीचे हम जब काट देंगे, एक मीटर काटेंगे तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? देखिए एक मीटर कट जाएगा ना ऊपर नीचे, इसका सही आंसर हो जाएगा फेराड पर मीटर। तो इसलिए दिमाग के गुत्थी में आप ये बैठाइए, रटिए नहीं Physics को, क्वेश्चन पूछिए कि आखिर ये ऐसे क्यों होता है। जब तक आप अपने आप से क्वेश्चन नहीं पूछिएगा तो आपको जो है रटना पड़ेगा Physics. और रटने का समस्या जब तक रहेगा तब तक Physics हार्ड लगबे करेगा। ठीक है, क्वेश्चन देख करके तब भागिएगा, और नहीं तो क्वेश्चन को भगाइएगा, समझे कि नहीं। सी बराबर होता है epsilon naught epsilon R A by D, ये होता है समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता, और हमें निकालना है एप्सिलॉन नोट का मात्रक। एप्सिलॉन नोट को छोड़ दिए, बाकी सबको इधर उधर गुना कर दिए, तो सी डी बटे आई गुना है तो भागा एप्सिलॉन आर ए। सी क्या चीज़ है? तो विद्युत धारिता मात्रक फेराड। डी क्या चीज़ है? दूरी, दोनों दो दो प्लेट होता है समांतर प्लेट में, पढ़ाएंगे तो समझ में आ जाएगा, या पढ़े होंगे तो जानबे करते होंगे। डी क्या चीज़ है? दोनों प्लेट के बीच की दूरी, और दूरी की मात्रा होता है मीटर। एप्सिलॉन आर क्या चीज़ है दोस्तों? तो एप्सिलॉन आर जो है वो आपेक्षिक परावैद्युतांक होता है, जो एक अचर राशि होता है जिसका कोई मात्रक नहीं होता, किसी भी कांस्टेंट कोई मात्रक नहीं होता है। और ए क्या चीज़ है? क्षेत्रफल, और क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है? मीटर स्क्वायर। बस इगड़म बिगड़म कट गया, फेराड प्रति मीटर मात्रक हो गया। तो एप्सिलॉन नोट का दो गो मात्रक पैदा ले लिया, एक हो गया फेराड प्रति मीटर और एक हो गया newton power minus one metre power minus two coulomb square. Question number आठ आइए दोस्तों, पूरा इसका जो रफू करके पढ़िए, नहीं तो बस भूल जाइएगा। क्वेश्चन नंबर आठ, अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन आठ देखिए कितना सुंदर है। मुक्त आकाश यानी फ्री स्पेस, जिसे हम निर्वात भी कह सकते हैं, मुक्त आकाश का परावैद्युता होता है। दोस्तों मुक्त आकाश का परावैद्युता यानी हम आपको पूछ रहे हैं किसका मान जानते हैं? एप्सिलॉन नोट का मान। डराने वाला बात नहीं है। मुक्त आकाश का परावैद्युता मतलब एप्सिलॉन नोट, जिसे हम निर्वात की विद्युतशीलता कहते हैं, ठीक है। और इसका मान आप लोग को तो जी पर होगा आठ दशमलव आठ पाँच, और गुना में होता है दस के पावर माइनस बारह, समझे। मात्रक चाहे तो आप फेराड प्रति मीटर लिखिए, आ ये या गोसाइल हैं तो newton power minus one metre power minus two आ कूलाम का स्क्वायर भी लिख सकते हैं। तो आपको जो मन में आता है या ऑप्शन जैसा रहेगा, फेराड प्रति मीटर रहेगा तो ये वाला मारिएगा, या ऐसा ऑप्शन रहेगा newton power minus one metre power minus two coulomb square, यानी मान वही होगा, खाली मात्रक के बारे में बता रहे हैं। दस के पावर माइनस बारह और newton power minus one metre power minus two coulomb square, ऐसा भी रह सकता है या ऐसा भी रह सकता है, दोनों सही है। खाली आपको यूनिट के बारे में अभी जस्ट बताए, आप आराम से कॉपी कलम लेकर के इत्मीनान से लिख लीजिए, एक एक क्वेश्चन करवा देंगे पूरे Physics का। ये आपको देखिए करते जाते हैं और आप दिमाग में बैठाते जाएंगे। बस क्वेश्चन नंबर नाइन आइए दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए दोस्तों, कहता है एक कुलाम वह आवेश है जो शून्य में, शून्य मतलब निर्वात, शून्य मतलब निर्वात यानी जहां हवा भी नहीं होता है। एक कुलाम वह आवेश है जो शून्य में एक मीटर दूरी पर स्थित समान आवेश पर बल लगाता है। तो देखिए इसका कहानी समझ जाइए। देखिए एक कुलाम यहाँ पर है, है ना, इससे एक मीटर दूर एक कुलाम वह आवेश है जो शून्य में, यानी इस दोनों आवेश के बीच जो माध्यम है वो क्या है, निर्वात है, और एक मीटर दूर स्थित समान आवेश, यानी जितना आवेश यहाँ है उतने आवेश यहाँ पर भी है। अब कितना बल लगाता है वो निकालना है। कहता है एक कुलाम वह आवेश है जो शून्य में एक मीटर दूर स्थित, एक मीटर दूर स्थित समान आवेश पर, यानी जितना आवेश यहाँ उतने आवेश यहाँ पर भी है, समान आवेश पर बल लगाता है, यानी बल कितना लगाता है। देखिए घुमा देता है, ये नहीं कह सकता बल निकालिए, अरे क्वेश्चनों बड़ा बुड़लेल की तरह पूछता है। तो बल लगाता है, कितना बल लगाता है, तो आप कूलाम बाबा को याद कीजिए, एफ बराबर फॉर्मूला क्या होता है, one by four pi epsilon naught आ क्यू वन क्यू टू बटे में आर स्क्वायर. जब दोनों माध्यम के बीच हवा या निर्वात रहता तो यही फॉर्मूला होता है कूलाम बाबा का, one by four pi epsilon naught आ क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर. अब इसको देखिए धरधरा दीजिए, one by four pi epsilon naught का मान होता है नौ गुना दस के पावर नौ, क्यू वन है एक कूलाम, क्यू टू भी है एक कूलाम, अब बटे में दूरी कितना है दोनों के बीच का, तो एक, एक का स्क्वायर। और तोड़ फोड़ कीजिएगा तो एक क्या बिगाड़ लेगा, किसी को कुछ नहीं बिगाड़ेगा, गुना कीजिएगा तो यही होगा, भागा भी एक का स्क्वायर से दीजिएगा क्या होगा, यही होगा। यानी इसका फाइनल रिजल्ट जो है दोस्तों वो आएगा नौ गुना दस के पावर नौ न्यूटन। आ, होगा कैसा बल, तो आकर्षण की प्रतिकर्षण। तो देखिए समान प्रकृति का है, ये भी प्लस चार्ज ये भी प्लस चार्ज, तो इसके बीच जो है बल प्रतिकर्षण लगेगा। तो यहाँ लिख देना है प्रतिकर्षण, बल कैसा लगेगा, प्रतिकर्षण। यही एक प्लस चार्ज रहता और एक माइनस रहता तो आकर्षण लगता। क्वेश्चन नंबर दस आइए देखिए, क्वेश्चन नंबर दस देखिए कितना बुलंद क्वेश्चन है। कहता है यदि दो आवेशों के बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाला बल क्या हो जाएगा। दोस्तों कूलाम बाबा को याद कीजिए कि अगर मान लीजिए कि यहाँ पर आवेश है क्यू वन और यहाँ आवेश है क्यू टू, और बीच का दूरी कितना है तो आर मान लीजिए, कितना है आर मान लीजिए। तो कूलाम बाबा क्या बोले थे कि दो आवेश के बीच लगने वाला बल जो होता है बेटा एफ बराबर one by four pi epsilon naught आ क्यू वन आ क्यू टू आ बटे आर स्क्वायर होता है।
ये कूलाम बाबा बोले थे एफ बराबर one by four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर होता है, ये इसको हम एक मान लेते हैं। अब देखिए क्वेश्चन में कहता है यदि दोनों आवेश के बीच की दूरी आधी कर दीजिए, दूरी को हम आधा कर देते हैं। अब देखिए जब दूरी आधा कर दीजिए, आवेश पर तो कोई फर्क नहीं पड़ा, आवेश है क्यू वन क्यू टू और दूरी कर दीजिए आर के बदला आर बाय टू, ठीक है। अब बल कितना लगेगा, तो देखिए बल कूलाम बाबा क्या बोले थे, one by four pi epsilon naught Q one आ क्यू टू आ बटे में आर बटे टू के होल स्क्वायर। अब इसको जो है चहटा दीजिए, क्या होगा, एफ वन बराबर one by four pi epsilon naught आ क्यू वन क्यू टू आ बटे में आर स्क्वायर आ बटे में चार। आ ये देखिए ये जब पलट जाएगा, चार तो ऊपर नहीं जाएगा, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं एफ वन बराबर चार गुना चार ऊपर गया, चार गुना one by four pi epsilon naught आ क्यू वन क्यू टू आ बटे में आर स्क्वायर, क्योंकि ये चार तो पलट के ऊपर चल गया। अब आप लोग का जी लगभग तो नहीं करता है चार काटने के लिए, ऐसा नहीं सोचिएगा, समझे क्यों नहीं सोचिएगा बताते हैं। देखिए इतना जो है one by four pi epsilon naught Q one Q two R square, यह कब बल निकला था, जब दोनों के बीच की दूरी आर थी। देखिए आपको निकला है कि नहीं, one by four pi epsilon naught Q one Q two R square कब था, जब दोनों आवेश के बीच की दूरी आर थी, तो बल कितना निकला था, one by four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर, जिसको हम एफ माने हैं। और यहाँ पर देखिए वही बात आया है, तो ये जो है ये है क्या, एफ है पहले वाला, कि जब दूरी दोनों आवेश के बीच आर रहता है तब बल इतना लगता है, और जब आर बाय टू लगता है, आर बाय टू दूरी कर देते हैं, तो देखिए बल क्या हो गया, एफ वन बराबर चार गुना, ये कब लगता था बल, जब दूरी आर था, तो तब बल लगता था एफ, तो यानी इसको हम एफ माने थे तो क्या होगा चार एफ, यानी पहले जो बल लगता था जब दूरी आर थी उसका आपको चार गुना बल लगेगा, तो अब जब दूरी आधा करते हैं, समझे, यानी बल का मान जो है वो चौगुनी हो जाएगी, चौगुनी, समझे, बल चौगुनी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि दूरी हम आधा कर दिए, क्योंकि ये प्रारंभिक बल था, यह तब था जब दूरी आर था। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह आइए।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह में है दोस्त, कौन आवेश संभव है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिया हुआ है। पहला ऑप्शन है तीन दशमलव दो गुना दस का पावर माइनस उन्नीस, दूसरा है छः दशमलव चार गुना दस का पावर माइनस उन्नीस, तीसरा है एक दशमलव छः गुना दस का पावर माइनस उन्नीस और चौथा है दो दशमलव चार गुना दस का पावर माइनस उन्नीस। तो आवेश संभव होने के लिए रूल है दोस्तों, देखिए आवेश का क्वांटमीकरण कहता है कि कोनो भी वस्तु में आवेश जो है Q बराबर एन ई के रूप का होता है, जहां n जो है n ये पूर्णांक में होना चाहिए। N किसमें होना चाहिए? पूर्णांक में होना चाहिए। यानी हम सॉल्व करेंगे, अगर n पूर्णांक में निकल जाता है तो वह आवेश संभव होगा, और जो मान पूर्णांक में n नहीं निकलेगा वह आवेश संभव नहीं होगा। जैसे पहला नंबर का बात करते हैं, पहला नंबर में आवेश कितना है तो तीन दशमलव दो गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। इसको चेक किया जाए तो देखिए n बराबर Q बराबर एन ही होता है, तो n बराबर क्या होगा, Q बाई E। आ Q का मान आप जानबे करते कितना दिया है, तीन दशमलव दो गुना दस के पावर माइनस उन्नीस। आ E जो है ये एलिमेंट्री चार्ज है और इसका मान तो आपको याद रखना पड़ेगा एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस उन्नीस। देखिए ये और ये कट गया, और सोलह दूना बत्तीस दशमलव उड़ा के ये भी कट जाएगा, तो एन का मान आ गया आपको दो। पहला नंबर पास कर गया क्योंकि एन पूर्णांक में आ गया। दूसरा ऑप्शन है देखिए कितना, छः दशमलव चार गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम है, तो इसको भी चेक करके देख लेते हैं ये सही है कि गलत है। तो चेक किया जाए, बी नंबर ऑप्शन जो है वो है Q बराबर छः दशमलव चार गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम। इसको हम निकाल लेते हैं n बराबर Q बाई ई से, छः दशमलव चार गुना दस के पावर माइनस उन्नीस बटे एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस उन्नीस। काटेंगे तो सोलह चौके चौंसठ, ये और ये तो कटिएगा, सोलह चौके चौंसठ, एन का मान आ गया चार, ये भी पूर्णांक में है। अब आया तीसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन में आवेश है आपको एक दशमलव छः गुना दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम, ये भी चेक कर लेते हैं। एन बराबर हो गया क्यू बाई ई, यानी वन पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर माइनस उन्नीस बटे ई का मान तो वन पॉइंट सिक्स गुना दस का माइनस उन्नीस होता है, काट के एन का मान आएगा एक, ये भी पूर्णांक है। तो इसका मतलब है डी नंबर जो है वो ऑप्शन आवेश आपको जो डी नंबर है क्या है, क्यू बराबर दो दशमलव चार गुना दस के पावर माइनस उन्नीस। इसमें अगर आप 1.6 गुना दस के बाद माइनस उन्नीस से भागा दीजिएगा तो ये पूर्णांक में नहीं आएगा, यानी एन बराबर क्यू बाय ई जो करेंगे ये पूर्णांक में नहीं आएगा। तो जो पूर्णांक में एन नहीं आएगा वो संभव नहीं है, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों वो आपको हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह है दोस्तों, परावेदुता। परावेदुता का एसआई मात्रक, परावेदुता को हम बोलते हैं एप्सिलॉन नोट। एप्सिलॉन नोट का एसआई मात्रक निकालना है और आप कुलाम बाबा को याद कीजिए। कुलाम बाबा बोले थे एफ बराबर one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square. Epsilon naught को इधर भेज दीजिए नाश्ता करने, तो वन बाय फोर पाई आ क्यू वन आ क्यू टू आ बटे में एफ आर स्क्वायर। अब मात्रक जब लिखेंगे तो एप्सिलॉन नोट का मात्रक क्या होगा, तो किसी भी अचल राशि का मात्रक नहीं होता, ये कांस्टेंट है, इसका कोई मात्रक नहीं होगा। ये आवेश है, आवेश का मात्रक हो गया कूलाम, ये भी हो गया कूलाम, और ये बल है, बल का मात्रक न्यूटन, आर है दूरी, दूरी का मात्रक मीटर, पावर दो है, पावर दो दीजिए। ऊपर इसको लेकर चलिए तो newton power minus one, metre power minus two और कूलाम का स्क्वायर। तो परावेदुता भी पूछेगा या एप्सिलॉन नोट पूछेगा, शर्माना नहीं है, चाहे तो newton power minus one, metre power minus two coulomb square लिखिए या तो फेराड प्रति मीटर लिखिए। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेरह है, किसी अचालक पदार्थ को आवेश देने पर, आवेश देने पर वह वितरित होता है, वह वितरित होता है यानी बांटता है। तो किसी अचालक पदार्थ को आवेश जो देंगे वह कहाँ वितरित होगा, तो कहीं नहीं। देखिए जैसे मान लीजिए अब टेबुल है, टेबुल लकड़ी जिसे कहते हैं, सूखा लकड़ी, उसमें आवेश दीजिएगा तो जाएगा नहीं, नहीं जाएगा, तो वो आवेश नहीं लेगा। प्लास्टिक आवेश लेगा नहीं लेगा, रबड़ लेगा नहीं लेगा। तो कोई भी अचालक पदार्थ को जब हम आवेश देंगे तो वह नहीं लेगा, यानी वह कहीं पर आवेश को वितरण नहीं करेगा, कहीं नहीं, आवेश का वितरण उसमें नहीं होगा। किसी भी अचालक पदार्थ को आवेश देने पर वह वितरित होता है तो नहीं होता है, कहीं नहीं वितरण उसका होगा, ठीक है। चौदह नंबर क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, कूलम बल है दोस्तों। कूलम बल कैसा बल होता है? देखिए कूलम बल जो है दो आवेश के बीच लगता है और आवेश के केंद्र के बीच लगता है, दोनों आवेश के केंद्र के बीच लगता है, इसीलिए इसे हम केंद्रीय बल भी कहते हैं। कूलम बल को हम लोग केंद्रीय बल भी कहते हैं और आवेश है इसलिए यह विद्युत बल भी कहलाएगा, ठीक है। तो कूलम बल कैसा बल होता है? तो केंद्रीय बल भी होता है, केंद्रीय बल लगता होता है और साथ में विद्युत बल भी होता है। विद्युत बल इसलिए कहते हैं क्योंकि दो आवेश के बीच लगता है तो विद्युत बल, और दो द्रव्यमान के बीच लगता है तो गुरुत्वाकर्षण बल, और दोनों केंद्र के बीच लगता है इसलिए इस बल का नाम हम केंद्रीय बल भी कहते हैं। तो कूलाम बल कैसा बल है? केंद्रीय बल और विद्युत बल दोनों। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आते हैं। किसी परावैद्युत का परावैद्युतांक यदि एप्सिलॉन आर हो और उसमें निमग्न दो बिंदु आवेश के बीच क्रियाशील बल का मान हो जाएगा। देखिए, किसी परावैद्युत का परावैद्युतांक यदि एप्सिलॉन आर हो और उसमें निमग्न दो बिंदु आवेश के बीच क्रियाशील बल का मान क्या हो जाएगा? तो दोस्तों, किसी परावैद्युत का परावैद्युतांक यदि एप्सिलॉन आर हो और उसमें निमग्न दो बिंदु आवेश के बीच क्रियाशील बल का मान जो है वो क्या होगा? तो दोस्तों, कूलाम बल कहता है एफ बराबर one by four pi epsilon naught और क्यू वन क्यू टू बटे आर स्क्वायर। यह तब होता है जब दोनों आवेश के बीच हवा होता है, लेकिन यहाँ पर दोनों आवेश के बीच जो है एप्सिलॉन आर माध्यम है, तो हम एप्सिलॉन आर से भाग दे देंगे, वो बल आपको हो जाएगा। जितना परावैद्युतांक दोनों आवेश के बीच है उतना से अगर हम भाग दे देंगे तो वो क्रियाशील बल का मान देगा। यानी एफ का मान होगा one by four pi epsilon naught epsilon R Q one Q two बटे आर स्क्वायर। तो आज जो है आपको चैप्टर फर्स्ट का विद्युत आवेश तथा कूलाम के नियम का जो है ऑब्जेक्टिव इंपोर्टेंट खत्म कर दिए। कल हम लोग चैप्टर सेकेंड का इंपोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे। जय हिंद।